बच्चा देने के कितने दिन बाद हीट में आती? यदि किसी कारण से बकरी गर्भधारण नहीं कर पाती है तो वह 21 से 41 दिन बाद फिर हीट के अंदर आती है। बकरी को हीट में लाने के लिए क्या करना चाहिए? को हीट में लाने का देशी तरीका इसके लिए आपको 100 जीएम मोट दाल लेकर उसे एक सूती कपड़े में बांधकर रात भर पानी में भिगोकर रख देना है। उस मोट की दाल के अंदर एक कप सरसों का तेल मिलाकर बकरी को खिला दें और इसके बाद बकरी हीट में आ जाएगी। बकरी बच्चा देने के बाद क्या खिलाना चाहिए? डॉ रविंद्र कुमार बताते हैं, तीन से पाँच माह के बच्चों को चारे में दाने के साथ साथ हरी पत्तियाँ खिलाएँ। जो बच्चे स्लाटर एज 11 से 12 माह के बीच होते हैं, उनके चारे में 40 प्रतिशत दाना और 60 प्रतिशत सूखा चारा होना चाहिए। दूध देने वाली बकरी को दिन चारे के साथ 400 ग्राम अनाज देना चाहिए। सबसे महँगी नस्ल की बकरी कौन सी है? जमुनापारी नस्ल। जमुनापारी bakri ki nasl को बिजनेस के लिए बेहद उपयुक्त माना जाता है। विशेषज्ञों का कहना है कि ये नस्ल कम चारे में अधिक दूध देती है। इसके अलावा इस बकरी के मांस में अधिक प्रोटीन भी अधिक होता है। यही वजह है बाजार में इस नस्ल की मांग अधिक रहती है। सबसे ज्यादा दूध देने वाली bakri ki nasl कौन सी है? जमुनापारी बकरी अधिक दूध देती है। जमुनापार क्षेत्र की इस bakri ki nasl को किसानों ने आजीविका का साधन बना लिया है। ये बकरी चारा कम खाती है, लेकिन इसकी बढ़वार अधिक है और दूध भी दो से तीन किलो प्रतिदिन देती है। एक बकरी की खरीद कीमत पंद्रह से बीस हजार रुपये तक है, लेकिन पालन के साथ ही आय शुरू हो जाती है। सबसे ज्यादा बच्चा देने वाली बकरी कौन सी है?
इनकी अन्य खूबी यह भी है कि यह एक बार में तीन से पाँच बच्चे देती है। अगर कोई व्यावसायिक रूप में बकरी पालन शुरू करना चाहता है तो बर्बरी बकरी सबसे अच्छी नस्ल है। जमुनापारी नस्ल 22 से 23 महीने में, सिरोही 18 महीने में गाभिन होती है, वहीं बर्बरी 11 महीने में बच्चे देने के लिए तैयार हो जाती है। बकरी कितने साल तक बच्चे देती है? बकरी की औसत आयु 12-15 वर्ष होती है। मादा बकरियों में प्रजनन क्षमता लगभग सात से आठ वर्ष की आयु तक बनी रहती है। बकरी साल में कितनी बार प्रेग्नेंट होती है? बकरियों में गर्भकाल की अवधि लगभग पाँच माह 143 माइनस एक दिन होती है।